Hello friends, welcome to Learning Way. So guys, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अयोध्या राम मंदिर से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न को लेकर के। तो इस वीडियो में मैंने सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस कवर अप करे हैं जो आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पे question number one. Question number one की बात करी जाए गाइज, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या राम मंदिर की ऊंचाई कितनी है। तो ऊंचाई आपको ध्यान रखना है, ये है एक सौ इकसठ फीट। ऑप्शन नंबर वन आपका यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या राम मंदिर का उद्घाटन कब होगा। तो ये आपको ध्यान रखना है 22 जनवरी 2024 को होगा। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या राम मंदिर का निर्माण किस कंपनी ने करा है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, एल एन टी ने करा है। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। एल एन टी बोलते हैं Larsen and Toubro. Next question की बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या राम मंदिर में पिलरों की संख्या कितनी है। तो ये आपको ध्यान रखना है 360 है। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। पहले ये 121 थी, उससे बढ़ करके अब ये 360 कर दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या किस राज्य में स्थित है। तो अयोध्या आपको देखने को मिलता है उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। और उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि श्री राम जन्मभूमि का शिलान्यास कब किया गया। तो ये भी आपको ध्यान रखना है 5 अगस्त 2020 को करा गया था। ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब गाइज यहाँ पे दो बातें हैं, अगर आपसे ये पूछते हैं कि शिलान्यास पहले कब हुआ था, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है 9 नवंबर 1989 को। और किसने करा था? वो करा था राजीव गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात कर लेते हैं। और यहाँ पे पूछा यह गया है कि श्री राम जन्मभूमि का शिलान्यास किसने किया था। तो ये करा था नरेंद्र मोदी ने। कब करा था? फैसले के बाद। फैसले के बाद 5 अगस्त 2020, ठीक है। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने के बाद किसने करा था, ये आपको नाम ध्यान रखना है, नरेंद्र मोदी। और उससे पहले मैंने आपको बताया कि 9 नवंबर 1989 को राजीव गांधी जी के द्वारा करा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है। तो ये है सरयू नदी के किनारे। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या राम मंदिर में कितनी मंजिल है। कितनी मंजिल बोले या फ्लोर बोले, बात सेम है, तो ये आपको ध्यान रखना है तीन फ्लोर है। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे आपका टू यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या राम मंदिर में मूर्ति की ऊंचाई कितनी है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये है इक्यावन इंच। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब अगर आपसे ये पूछते हैं कि अयोध्या में जो राम मंदिर की मूर्ति जो रखी गई है उसको डिजाइन किसने करा है, तो ये भी आपको नाम ध्यान रखना है अरुण योगी राज।
नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या विवाद का फैसला कितने जजों की बेंच ने सुनाया था? तो ये पांच जजों की बेंच ने सुनाया था। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें गाइस, पूछा यह गया है कि अयोध्या का पुराना नाम क्या था? तो इसका पुराना नाम था फैजाबाद। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या राम मंदिर बनने का समय कितना है? तो ये लिया गया था 3.5 इयर्स, ठीक है, साढ़े तीन साल। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, पूछा यह गया है कि अयोध्या विवाद में कितने दिन सुनवाई चली थी? तो ये चली थी 40 दिन। यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें गाइस, पूछा यह गया है कि अयोध्या राम मंदिर के निर्माण के लिए जिम्मेदार ट्रस्ट का नाम क्या है? तो इसका नाम है राम जन्मभूमि न्यास। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें गाइस, पूछा यह गया है कि अयोध्या राम मंदिर की स्थापत्य शैली क्या है? तो ये है नागारा। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें गाइस, पूछा यह गया है कि अयोध्या राम मंदिर में भक्ति का केंद्रीय पात्र किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है भगवान राम को। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें गाइस, पूछा यह गया है कि बाबरी मस्जिद कब बनाई गई थी? तो ये बनाई गई थी 1528 में। ऑप्शन नंबर टू यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या में राम मंदिर बनाने का फैसला कितने साल बाद हुआ? तो ये हुआ था चार सौ बानबे साल बाद। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत सी जगह पे आपको देखने को मिलेगा 500 साल, क्योंकि राउंड फिगर में ले लेते हैं 500 साल, लेकिन एक्चुअल में आपको ध्यान रखना है चार सौ बानबे साल। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, पूछा यह गया है कि बाबरी मस्जिद को कब गिराया गया था? तो आपको ध्यान रखना है बाबरी मस्जिद को 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानबे में गिराया गया था। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला कब सुनाया था? तो अयोध्या विवाद को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना फैसला सुनाया था वो 9 दिसंबर 2019 को सुनाया था। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें गाइस, पूछा यह गया है कि अयोध्या विवाद के फैसले में मस्जिद के लिए कितनी जमीन दी गई थी? तो ये भी गाइस आपको ध्यान रखना है, पांच एकड़ जमीन दी गई है। ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पे आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें, यहाँ पे पूछा यह गया है कि अयोध्या राम मंदिर के वास्तुकार, वास्तुकार बोलते हैं इंग्लिश में आर्किटेक्ट को, कौन थे? तो ये भी आपको ध्यान रखना है, चंद्रकांत सोमपुरा है। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात कर लें गाइस, पूछा यह गया है कि मंदिर बनाने में किस सामग्री का उपयोग करा गया है? तो इसमें ग्रेनाइट, संगमरमर, बलुआ पत्थर, इन सभी का करा है। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन को लेकर के बात करें गाइस, और पूछा यह गया है कि वर्तमान में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो ये भी आपको नाम ध्यान रखना है, उत्तर प्रदेश के प्रेजेंट टाइम में मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ जी। ऑप्शन नंबर वन यहाँ पे आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सो गाइज ये थे महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें गाइज, और लोगों को शेयर करिए जिससे और लोगों को इसका बेनिफिट मिल सके। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें। So friends, thank you and all the very best for your examination.